हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चनल में दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी चाय के बारे में बताने वाली हूँ जिससे आप बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं और जी सकते हैं लंबी जिन्देगी वो भी बिना किसी परेशानी के या आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी चाय के बारे में जिसकी सेवन से आप बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों अपने आपको हेल्दी रखने के लिए बहुत सारे लोग बहुत तरह की दवाईयां और साथ ही एकसरसाइज और कॉस्मेटि करना चाहिए जोकि मैं आपको बताऊंगी लेकिन आप इतना हमेशा याद रखे हैं कि हमें तला भुना नहीं घाला चाये इसे हमें परेशानियों का सामना करना पड़ता है कि अ शुटक मैं आपको बताने वाली हूं वह से केले का चाय केले का चाई जापान में बहुत ही प्रसीद हैं वहाँ के लोगों के लिए एक अम्रीथी है यूं कहें कि वहां के लिए एक बहुत परमुख चाय जो हर कोई पीता है और यह बहुत फाइदे मंद होता है दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि इसे कैसे बनाना है और इसके यूज से आप कितनी परिशानियों से छुटकारा पाते हैं दोस्तों अगर आपको कब्ज है या सरदर्थ या फिर नींद के लिए परिशानी है नींद नहीं आती है डाइविटीज है या तनाओं बना रहता है तो इन सब के लिए आपको ये चाय जरूर पीना चाहिए ये चाय पीने से आप अपने नर्वस सिस्टम को भी सही कर सकते हैं इम्मिनूटी सिस्टम सही होती है और साथ ही आपको बहुत सारी परिशानियों से छुटकारा मिलता है पूरे दिन एनर्जी भी बनी रहती है अब इस चाय को बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप पानी, स्वाद अनूसार दालचीनी और केले का छिलका अब इसे बनाने की बिधी है पानी को अच्छी तरह गर्म कर ले और इसमें केले का छिलका और दालचीनी मिलाकर थोड़े दिर के लिए उबाले जब ये अच्छी तरह पांच मिनट के लिए उबल जाए तो इसे अच्छी तरह छान ले और आप इसका सेवन करे आपकी चाय तयार है इसके रेगुलर उपयोग से आप बहुत सारी परेशानियों से बिमारियों से छुटकारा पाते हैं और साथ ही जीते हैं निरोग जिन्दगी और हमेशा स्वस्त रहते हैं दोस्तो आप भी केले के चाय का सेवन जरूर करें और अपनी सारी परेशानियों से छुटकारा पाएं लेकिन दोस्तो आप एक चीज़ का ध्यान जरूर रखें आप जादा से जादा पानी पिएं ये आपके सिहत के लिए बहुत अच्छा रहता है और आप सब चानते हैं कि हमारा सरीर 72% पानी से बना हुआ है अगर हम जादा से जादा पानी पिएंगे तो हमें कोई भी परेशानी नहीं होती है दोस्तो आप सब जानते हैं कि जल ही जीवन है इसलिए हमें जादा से जादा पानी का सेवन करना चाहिए साथ ही हमें हरी पत्तेदार सबजियां खाना चाहिए और डेली एक गलास फल का जूस या फिर एक गलास सबजी का जूस लेना चाहिए पर डे कम से कम 40 मिनट के लिए हमें शारिरिक परिस्रम करना चाहिए इससे हमें शारिरिक और मानसीक दोनों रूप से बहुत संतुष्टी मिलती है साथ ही दोस्तों साकाहरी बने रहें और ताजे फलो का सेवन करें उमीद करती हूँ दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आपको हमसे कुछ पूछना है या फिर आप किसी परिशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू तरीकों के साथ जिससे आप अपनी परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हेल्दी रहें खुश रहें तैंक यूँ